ओम अनंतं वासुकिं शेषं पद्मनाभं च कंबल शंखपालधार्तराष्ट्रं तक्षकं कालियं तथा एतानि नवनामानि नागानां च महात्मना सायंकाले पठे नित्यं प्रातःकाले विशेषतः तस्मै विषभयं नास्ति सर्वत्र विजयी भवेत्। सभी मित्रों को Kumar Rajesh का नमस्कार। साथियों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं नाग पंचमी की कथा। जैसा कि हम सभी जानते हैं, नाग पंचमी हिंदुओं का एक प्रमुख त्योहार है। हिंदू पंचांग के अनुसार श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी को नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है। इस दिन नाग देवता और नाग देवी की पूजा की जाती है और नागों को कच्चा दूध अर्पण करने की प्रथा रही है। नाग पंचमी के दिन प्रातःकाल उठकर घर की सफाई करनी चाहिए, स्वयं भी साफ और स्वच्छ वस्त्र पहनने चाहिए। पूजा करने के लिए सेवई, चावल या कुछ भी ताज़ा भोजन बनाया जाना चाहिए। हमारे देश के कुछ भागों में नागपंचमी से एक दिन पहले ही भोजन बनाकर रख लिया जाता है और वो लोग नागपंचमी के दिन बासी भोजन करते हैं, वरना ज़्यादातर इस दिन ताज़ा भोजन बनाए जाने की प्रथा है। दीवार पर गेरू पोत कर पूजा का स्थान बनाया जाता है। फिर दीवार पर नागदेवों की आकृति बनाई जाती है। नागों के रहने के स्थानों या बाबियों के पास जाकर कटोरी में भरकर कच्चा दूध रखा जाता है। आरती की जाती है। श्रावण मास में विशेषकर नागपंचमी के दिन धरती खोदना निषिद्ध माना जाता है। इस दिन व्रत रखकर सर्पों को खीर और दूध अर्पण किया जाता है। सफेद कमल का फूल भी नाग देवता और नाग देवी को चढ़ाया जाता है। साथियों, हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि हमें नागों को दूध चढ़ाना तो अवश्य चाहिए, मगर जबरदस्ती उन्हें नहीं पिलाया जाना चाहिए। यदि नाग स्वयं आकर दूध पीकर चला जाए तो बात अलग है, अन्यथा जबरदस्ती उनको दूध पिलाया जाना उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। इस दिन नागदेव का दर्शन अवश्य करना चाहिए। नाग स्थान अर्थात सांपों की बाबी पर जाकर पूजा करनी चाहिए। नागों को सुगंधित पुष्प और चंदन से प्रसन्न करना चाहिए, क्योंकि नागदेव को सुगंध अति प्रिय है। नागपंचमी से संबंधित एक पौराणिक कथा है जो मैं आपको सुनाता हूँ। प्राचीन काल में एक सेठ जी के सात पुत्र थे। सातों के विवाह हो चुके थे। सबसे छोटे पुत्र की पत्नी सबसे सुंदर थी और श्रेष्ठ चरित्र की थी, विद्वान थी, विदुषी थी, सुशील थी। सबसे छोटी बहू होने के नाते वे परिवार के सभी सदस्यों का पूरा ध्यान रखती थी। घर का सारा कामकाज अपने कंधे पर संभाल लेती थी। एक दिन बड़ी बहू ने घर लीपने के लिए पीली मिट्टी लाने के लिए सभी बहुओं को साथ चलने के लिए कहा।
सभी बहुएं डलिया, टोकरी और खुरपी लेकर मिट्टी खोदने के लिए निकल पड़ीं। एक स्थान पर पहुंचकर खुरपी से बहुएं मिट्टी खोदने लगीं। तभी वहां पर एक नाग निकल आया, जिसे देखकर सभी बहुएं डर गईं। बड़ी बहू खुरपी लेकर नाग को मारने लगी। यह देखकर छोटी बहू ने उसे रोकते हुए कहा, मत मारो इसे, यह बेचारा तो निरपराध है। हमारी खुरपियों से इसका घर नष्ट हो गया है, इसीलिए तो बेचारा बाहर निकलने का प्रयास कर रहा है। यह सुनकर बड़ी बहू ने हाथ रोक लिए और सर्प को नहीं मारा। सर्प वहां से निकलकर एक ओर जा बैठा। तब छोटी बहू ने उस नाग से कहा, आप यहीं बैठिए, मेरी प्रतीक्षा कीजिए, मैं कुछ ही देर में आती हूँ और आपके लिए कुछ खाने का प्रबंध करती हूँ। यह कहकर वह सभी बहुओं के साथ मिट्टी लेकर घर चली गई। घर में पहुंचकर वह कामकाज में फंस गई और वह भूल गई कि उसने नाग से कुछ वादा किया था। रात को स्वप्न में उसे उसी नाग के दर्शन हुए। सवेरे उठकर उसे बात याद आई कि मैंने उस नाग को वहां बैठने के लिए कहा था और वापस नहीं गई। दूसरे दिन बात याद आने पर वह कन्या कुछ खाने का सामान लेकर उसी स्थान पर पहुंची जहां पर वह नाग प्रतीक्षा कर रहा था। कन्या ने कहा, नाग भैया नमस्कार। नाग ने कहा, नमस्कार। नाग को मनुष्यों की भांति बातें करते हुए देखकर वह कन्या आश्चर्य में पड़ गई। वह समझ गई कि यह कोई साधारण नाग नहीं है, बल्कि कोई मायावी सर्प है। नाग ने कहा, अब तो तुम मुझे भाई कह चुकी हो, इसलिए तुम्हें छोड़ देता हूँ, नहीं तो झूठा वादा करने के कारण तुम्हें अभी डस लेता। कन्या बोली, भैया मुझसे जो भूल हो गई है उसके लिए मुझे क्षमा कर दो। तब नाग बोला, अच्छा, तू आज से मेरी बहन हुई और मैं तेरा भाई हुआ। तुम जो कुछ भी मांगना चाहती हो मुझसे मांग लो। कन्या ने कहा, हे nag devta, मेरा कोई भाई नहीं है, लेकिन आपने मुझे बहन कहा है तो मुझे सब कुछ मिल गया। कन्या की बात सुनकर वह नाग अति प्रसन्न हुआ। यह कन्या नाग को अपने भाई के रूप में पाकर बहुत प्रसन्न थी। जाते जाते नाग ने मनुष्य रूप धारण किया, जिसे देखकर वह कन्या आश्चर्य में पड़ गई और उस मनुष्य रूपधारी नाग ने कन्या से कहा, मैं शीघ्र ही तुमसे मिलने आऊंगा। कुछ दिन बीत गए, वह सर्प मनुष्य का रूप धारण करके उनके घर आया और परिवार के अन्य सदस्यों से बोला कि मेरी बहन को मेरे साथ कुछ दिनों के लिए घर भेज दो। परिवार के अन्य सदस्यों ने कहा, हमने तो आज तक इसका कोई भाई देखा नहीं, तुम कौन हो और कहाँ से आए हो? तब वह नाग बोला, मैं बहुत दूर के रिश्ते में इसका भाई हूँ। वास्तव में मेरा पालन पोषण एक अन्य नगर में हुआ है, इसीलिए इस कन्या के विवाह के समय मैं वहाँ उपस्थित नहीं था और शायद इसीलिए आप लोग मुझे नहीं जानते। परिवार वालों को विश्वास हो गया और उन्होंने छोटी बहू को उसके साथ भेज दिया।
अपने भाई के साथ उसके घर जाने की खुशी कन्या के चेहरे पर साफ दिखाई दे रही थी। मार्ग में नाग ने कन्या से कहा, देखो, तुम मेरे साथ चल रही हो, इसलिए किसी प्रकार का भय नहीं करना, और मार्ग में जहाँ चलने में तुम्हें कोई कठिनाई हो तो मेरी पूंछ पकड़ लेना। यह कहकर उस मनुष्य रूपधारी नाग ने नाग का रूप ले लिया। चलते चलते रास्ते में एक सरोवर आया और वह नाग उस सरोवर में उतर गया। कन्या थोड़ी भयभीत हो गई, मगर उसने नाग देवता की पूंछ पकड़ ली। नाग उसे लेकर पानी के अंदर चला गया और पानी के रास्ते अंदर ही अंदर जाते हुए वह पाताल पहुंच गया। वहां का वैभव देखकर कन्या की आंखें खुली की खुली रह गईं। इतना धन ऐश्वर्य तो उसने सारी जिंदगी किसी राजा के महल में भी नहीं देखा था। वहां उसने एक अत्यंत रूपवती महिला को देखा। नाग ने उसे बताया कि बहन, यह मेरी माता है, इस नाते यह तुम्हारी भी माँ के समान है। अब वह लड़की अपने भाई के घर में बहुत आनंद पूर्वक दिन व्यतीत करने लगी। वह देखती थी कि रोज नाग की माता उसे कटोरे में दूध अर्पण करती है। एक दिन वह कन्या माता से कहती है, कुछ काम मुझे भी करने दिया करें, मैं चाहती हूँ कि मैं अपने भैया का सारा काम संभाल लूँ। यह सुनकर नाग माता हंसने लगी। उन्होंने उस कन्या से कहा, पुत्री, यहाँ पर तुम्हें कोई कार्य करने की आवश्यकता नहीं है। हाँ, अगर तुम चाहो तो तुम अपने भाई को दूध पिला सकती हो। कन्या अपने भाई को दूध पिलाने का काम पाकर प्रसन्न हो गई। कन्या देखती थी रोज नाग माता उस नाग को ठंडा दूध पिलाती है। कन्या ने सोचा कि ठंडा दूध क्यों पिलाना, भाई को तो मैं गर्म दूध पिलाऊंगी। यह सोचकर उसने दूध गर्म किया और गरम गरम दूध अपने भाई को पीने के लिए दिया। उस नाग ने जैसे ही वह दूध पीने के लिए मुंह से लगाया, उसका चेहरा झुलस गया। पीड़ा से वह फिर से नाग रूप में आ गया। तब कन्या ने देखा कि नाग का फन झुलस चुका है। उसी समय वहां पर नाग माता आ गई और वह अत्यंत क्रोधित हुई। लेकिन नाग ने नाग माता से कहा, माता, आप इस पर क्रोधित ना हो। यह नहीं जानती इसने क्या किया है, इससे यह भूल अनजाने में हुई है। तब नागमाता ने उस कन्या को समझाया कि नाग को कभी भी गर्म दूध नहीं पिलाना चाहिए। नागों को हमेशा कच्चा दूध अर्पण करना चाहिए। नागमाता ने अपनी विशेष शक्ति से अपने पुत्र का मुख ठीक कर दिया। कुछ दिन और बीत जाने पर एक दिन उस नाग ने कन्या से कहा कि बहन, काफी दिन बीत चुके हैं, तुम्हारा पति तुम्हारी प्रतीक्षा करता होगा। अब मुझे तुम्हें तुम्हारे घर छोड़ देना चाहिए। ये तो तुम्हारा ही घर है, जब चाहे फिर से मैं तुम्हें ले आऊंगा।
तब उस नाग ने अपनी बहन को विदा करते हुए विदाई में उसे बहुत सारा सोना, वस्त्र आभूषण, हीरे जवाहरात दिए और उसके घर तक पहुंचाकर आया। इतना ढेर सारा धन देखकर बड़ी बहू ने ईर्ष्या से कहा, तेरा भाई तो बड़ा धनवान है, तुझे तो और भी कुछ मांगना चाहिए था। नाग ने कहा, आप लोगों को क्या चाहिए? तब नाग से सबने अपने अपने मन की बात कही, सोने की वस्तुएं मांगी। नाग ने सबकी इच्छा अनुसार सोने की वस्तुएं उन्हें दी। यह सब होने के बाद भी बड़ी बहू ने कहा, इन्हें झाड़ने की झाड़ू भी तो सोने की होनी चाहिए। तब उस नाग ने सोने की झाड़ू भी लाकर उन्हें दी। जाते जाते नाग ने अपनी बहन को हीरा मणियों का एक अद्भुत नागहार दिया। नाग अपनी बहन को वहां छोड़कर फिर मिलने का वचन देकर वहां से चला गया। समय बीतता रहा, उस नागहार की चर्चा चारों तरफ फैलने लगी। उसकी प्रशंसा उस देश की रानी ने भी सुनी और वह राजा से बोली कि सेठ की छोटी बहू का हार यहाँ आना चाहिए। राजा ने अपने मंत्री को आदेश दिया कि वह सेठ की छोटी बहू का वह हार लेकर शीघ्र उपस्थित हो। मंत्री ने सेठ जी से जाकर के कहा कि महारानी जी ने छोटी बहू का हार मांगा है, वह इसे पहनना चाहती हैं, इसलिए आप वह हार मुझे दे दीजिए। सेठ जी डर गए और उन्होंने छोटी बहू से कहा कि राजा के कोप से बचने के लिए हमें वह हार रानी तक पहुंचा देना चाहिए। छोटी बहू ने उस समय वह हार तो दे दिया, लेकिन उसे अपने भाई की निशानी खो जाने का बहुत दुख हुआ। उसने अपने नाग भाई को याद किया और फूट फूट के रोने लगी। थोड़ी देर में वह नाग मनुष्य रूप धारण करके वहां प्रकट हुआ। छोटी बहू ने कहा, भैया, वह हार जो आपने मुझे बड़े प्रेम से दिया था वो यहाँ की रानी ने मुझसे छीन लिया है। नाग ने कहा, बहन तुम चिंता ना करो, वह भेंट मैंने तुम्हें ही दी थी और वह तुम्हारे लिए ही है। रानी उस हार को नहीं पहन सकेगी। उधर रानी ने जैसे ही वह हार अपने गले में डाला, वह हार तुरंत एक सर्प में बदल गया और रानी डर के मारे चीखने लगी। रानी की चीख सुनकर राजा वहां आया और राजा ने रानी के गले में पड़ा हुआ सांप देखा तो राजा भी घबरा गया। उसने तुरंत अपने मंत्री को सेठ जी के यहाँ पर भेजा और कहा कि इस हार की जो मालकिन है उस बहू को तुरंत लेकर यहाँ उपस्थित हो। राजा की आज्ञा पाते ही सेठ जी अपनी छोटी बहू को लेकर राजा के सामने उपस्थित हुए। राजा ने छोटी बहू से पूछा, तुमने ऐसा क्या जादू कर दिया है जो मेरी पत्नी के प्राण संकट में पड़ गए हैं? तुम्हें इसका दंड भुगतना होगा। यह सुनकर छोटी बहू ने कहा, राजन क्षमा कीजिए, यह हार ही ऐसा है जो मेरे गले में हीरो और मणियों का रहता है, परंतु अगर इसे कोई छीनने का प्रयास करता है तो उसके लिए यह हार नागफांस बन जाता है।
यह सुनकर राजा ने कहा कि अगर ऐसा है तो रानी के गले से वह सर्प निकालकर अपने गले में डालो। छोटी बहू ने ऐसा ही किया। जैसे ही छोटी बहू ने रानी के गले में उस नाग को स्पर्श किया, वह नाग तुरंत ही एकदम मणिमाला में बदल गया। यह देखकर राजा को उसकी बात का विश्वास हो गया और उसने प्रसन्न होकर कहा, मुझे क्षमा कर दो। मेरी रानी के लालच के कारण मुझे बलपूर्वक आपसे यह हार लेना पड़ा था। एक राजा होने के नाते मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि एक राजा अपनी प्रजा के लिए पिता के समान होता है। यह कहकर राजा ने बहुत सी स्वर्ण मुद्राएं और अनेकों उपहार छोटी बहू को दिए। छोटी बहू अपना नागहार और इतने सारे उपहार लेकर घर लौटी। छोटी बहू के पास इतना धन देखकर बड़ी बहू ईर्ष्या से जल उठी और उसने अपने पति से कहा कि तुम्हें अपने भाई से पूछना चाहिए कि उसकी पत्नी इतना धन कहाँ से लेकर आती है। बड़े भाई के तानों से परेशान होकर छोटे भाई ने भी अपनी पत्नी से कहा कि सच सच बता, इतना धन तुझे कौन देता है? वो तेरा भाई क्या करता है? वो कौन है? अपने पति द्वारा इस तरह उलाहना दिए जाने पर छोटी बहू फूट फूट कर रोने लगी। तभी उस स्थान पर वह नाग मनुष्य रूप में प्रकट हुआ और क्रोधित होकर उसने कहा, यदि मेरी बहन के आचरण पर संदेह करोगे तो मैं तुम्हारा सर्वनाश कर दूंगा। मेरी बहन के आचरण पर सवाल उठाने वाले किसी भी व्यक्ति को मैं नहीं छोड़ूंगा। मैं उसके कुल के कुल का नाश कर दूंगा। यह सुनकर परिवार के सभी लोग घबरा गए और क्षमा मांगने लगे। यह देखकर छोटी बहू का पति बहुत प्रसन्न हुआ और उसने नाग देवता का बड़ा सत्कार किया। उस दिन श्रावण मास की पंचमी थी और नाग देवता ने कहा, आज के दिन जो भी व्यक्ति हर वर्ष नागों की पूजा करेगा उसके जीवन के सारे संकट नाग देवता दूर करेंगे। उसी दिन से नाग पंचमी का त्योहार मनाया जाता है और स्त्रियां नाग देव को भाई मानकर उनकी पूजा करती हैं। नाग पंचमी की यह कथा आपको अवश्य पसंद आई होगी। एक अन्य कथा भी है जिसमें भगवान शंकर की मानस पुत्री मनसा देवी को नाग देवी कहा जाता है। इस दिन मनसा देवी की पूजा का विशेष महत्व है। तो दोस्तों, इस दिन नागदेव और नाग देवी की पूजा करने से मनोवांछित फलों की प्राप्ति होती है। अब मैं आपको चलते चलते वह मंत्र भी बता देता हूँ जिससे सर्प के कांटे का विष दूर हो जाता है। इस मंत्र का उच्चारण करने से विष का प्रभाव नष्ट हो जाता है। ओम कुरुकुल्ये हुम फट स्वाहा। एक बार फिर से इस मंत्र को मैं आपके सामने दोहरा देता हूँ। ओम कुरुकुल्ये हुम फट स्वाहा।
वीडियो की शुरुआत में जो मंत्र मैंने कहा है, उस मंत्र से नागों की पूजा करने से नागदेव अत्यंत प्रसन्न होते हैं। उस मंत्र में नौ महानागों का नाम लिया गया है, जो सभी प्रकार का कल्याण करने वाले हैं। मैं उस मंत्र को फिर से दोहरा देता हूँ। अनंतम वासुकिं शेषं पद्मनाभं च कंबल शंखपाल धार्तराष्ट्रं तक्षकं कालियं तथा एतानि नवनामानि नागानाम च महात्मना सायंकाले पठे नित्यं प्रातःकाले विशेषतः तस्मै विषभयं नास्ति सर्वत्र विजयी भवेत्। अर्थात अनंत, वासुकी, शेषनाग, पद्मनाभ, कंबलम, शंखपाल, धार्तराष्ट्र, तक्षक और कालिय, इन नौ नागों का नाम सुबह और शाम लेने से सभी प्रकार के विष भय का नाश होता है और व्यक्ति विजयी होता है। नाग पूजा में एक और मंत्र का उच्चारण किया जाता है जिससे नाग प्रसन्न होते हैं। यह मंत्र इस प्रकार है। सर्वे नागाः प्रीयन्तां मे ये केचित् पृथ्वीतले, ये च हेलिमरीचिस्था येऽन्तरे दिवि संस्थिताः, ये नदीषु महानागा ये सरस्वती गामिनः, ये च वापीतडागेषु तेषु सर्वेषु वै नमः। अर्थात जो नाग पृथ्वी, आकाश, स्वर्ग, सूर्य की किरणों, सरोवरों, वापी, कूप तथा तालाब आदि में निवास करते हैं, वे हम सब पर प्रसन्न हों। हम उनको बार बार नमस्कार करते हैं। चलते चलते नाग गायत्री भी सुन लीजिए। ओम नागकुलाय विद्महे विषदंताय धीमहि तन्नो सर्पः प्रचोदयात्। और ओम भुजंगेशाय विद्महे सर्पराजाय धीमहि तन्नो नागः प्रचोदयात्। तो साथियों, मुझे आशा ही नहीं, पूरा विश्वास है कि नागपंचमी की यह katha आपको अवश्य पसंद आई होगी। इसी के साथ अपने मित्र Kumar Rajesh को विदा दीजिए। सदा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। नमस्कार। आप सभी को नाग पंचमी की बहुत बहुत बधाई। नागदेव और नागदेवी आप पर प्रसन्न हों और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें।